तो आज हम देखेंगे कि जो अगर कोई अगर पंच कर रहा है तो कोई अगर पंच कर रहा है तो उसको ब्लॉक्स कैसे करेंगे जैसे बहुत सारे ब्लॉक्स होते हैं बेसिक ब्लॉक्स हम आज देखेंगे जैसे अपर ब्लॉक्स लोवर ब्लॉक्स और मिडल ब्लॉक्स अपर करते हैं अगर कोई फेस पर पंच कर रहा है हमारे ठीक है तो हम अपर ब्लॉक करेंगे इस तरीके से अगर कोई स्टमक चेस के तरफ पंच कर रहा है तो हम हम slide ब्लोक करेंगे ठीक है और कोई नीचे अगर कर रहा है तो पज़ हम lower ब्लोक करेंगे ठीक है इस तरीके से हम आज techniques देखेंगे तो चलिए शुरू करते हैं तो देखिए पहले हम देखेंगे अपर ब्लॉक्स ठीक है ठीक है हाथ को देखिए क्या करना है आपको जो हाथ आपकी इस तरीके से इसको इस तरीके से दीरे दीरे उपर लेके जाने का है ठीक है ठीक है जो हाथ है जो हाथ का ब्लॉक करेंगे वह उपर की तरफ रहेंगा दे 3 & 4 इस तरीके से ब्लॉक और जो हेड है यहने आपकी जो सर है उस और हाथ की बीच में चार उंग्लियों खा इस तरीके से देखिए तो चलिए देखते है प्रेटिकली देखिए अपर ब्लॉक कि यहां पर चाहिए कि टू इस तरीके से यह हो गए अपर ब्लॉक नेक्स देखिए कि अगर कोई चेश्ट यह समक के तरफ मिड़ल पंच करता है तो हमको मिडल पंच के लिए blocking techniques के लिए side block use करना है अगर कोई आपको नीचे के तरफ और अटेक कर रहा है कोई आपको गिरा रहा है और आपके अटेक कर रहा है लौर ब्लॉक ठीक है या तो फिर नीचे के थाइस पर ठीक है और बोलते हैं जैसे यूरीन की जगह होती है उस तरह उस जगह सेंसिटीव पार्ट होता है बॉइज और जेंट्स के लिए वो अगर कोई वहाँ पर अटेक कर रहा है तो आप कैसे ब्लॉक करेंगे ओ देखिए आप टो फर्स्ट आप मौलरि क्या पर करेंगे जो हाथ है उसी तरीके से उपर हाथ अब इसमें निचे आएंगा हात ओन है तो डो देखिए राया है डॉपफर तरब और यह ब्लॉक अब जो है राइट हैंड उपर की तरब और ये ब्लॉक ब्लॉक डेप्ट हैंड ऊपर ये ब्लॉक राइट हैंड उपर और ये ब्लॉक देखिए प्रैक्टिकली कैसा होंगा ये रहाँ सा जाओ देखिए 1,2,3,4,5,6,7,8 ठीक है इस तरीके से आपको लोर ब्लॉक्स इस्तेमाल करने पर ठीक है तो ये बेसिक ब्लॉक्स थे ठीक है लोर ब्लॉक्स अपपर ब्लॉक्स और मिडल ब्लॉक्स तो चलिए वोप गाई से आपको वीडियो अच्छे लगे होंगी ये ट्यूटि लोगों तक इस वीडियो को शेयर करें ताकि वो लोग भी इस टेक्निक को जान सके और इस सर्फ डिपेंस की टेक्निक को वो यूज कर सके चलिए गाई मिलते हैं नेक्स वुड़ी में तक तक के जैहिन